जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प पर NCERT Special Course की फ्री क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे क्लास 6 की NCERT History का चैप्टर नंबर 7। हमारे आज के इस चैप्टर का नाम है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। आज का जो हमारा ये चैप्टर है स्पेशली अशोक सम्राट और मौर्य साम्राज्य के ऊपर आधारित है। अशोक सम्राट एक ऐसे शासक थे जिन्होंने अपनी बात को जनता तक पहुंचाने के लिए सबसे पहले अभिलेखों का प्रयोग किया था, यानी कि अभिलेख के माध्यम से अपनी बात जनता तक पहुंचाना सबसे पहले अशोक सम्राट ने ही शुरू किया था। इसके अलावा हमारे प्राचीन भारत का सबसे बड़ा युद्ध लड़ने वाले शासक भी अशोक सम्राट ही है। इन्होंने कलिंग का युद्ध लड़ा था जिसमें 1 लाख से अधिक लोगों को बंदी बनाया गया था, कई हजार लोगों की इसमें हत्या हो गई थी एंड इस युद्ध में इतनी हिंसा हुई थी कि इस हिंसा को देखते हुए अशोक सम्राट ने कभी भी युद्ध ना करने का निर्णय ले लिया था, अर्थात युद्ध से संन्यास ले लिया था। अशोक सम्राट को महान अशोक कहा जाता है। मौर्य वंश में पूरे 3 शासक हुए, एक चंद्रगुप्त, एक बिंदुसार एंड एक अशोक। इन तीनों में अशोक सम्राट को केवल महान अशोक कहा जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर का संपूर्ण निचोड़ लेकर के आए हैं एंड आज के इस चैप्टर के हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को बहुत ही बारीकी से हम डिस्कस करेंगे। एंड इसी के साथ में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना ताकि हमारे द्वारा डाले गए हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपको हमारे NCERT Special Course के विषय में नहीं पता है तो मैं पहले आपको इसके विषय में बता देता हूं। हमारा NCERT Special Course हमारे दृढ़ संकल्प ऐप पर आने वाला एक पेड कोर्स है। इसमें हम क्लास 6 से लेकर के 12 तक की complete NCERT history, geography, polity and economy, इन चार सब्जेक्टों को कंप्लीट कवर कर रहे हैं। इस कोर्स में NCERT की classes, notes, test series, doubt group and quiz, ये 5 चीजें आपको प्रोवाइड की जा रही है। इसकी जो टेस्ट सीरीज है वो हमारी अब तक की बेस्ट टेस्ट सीरीज होने वाली, ऐसी टेस्ट सीरीज आपको और कहीं भी नहीं मिलेगी। ये एक पेड कोर्स है, लेकिन चूंकि मैं लगभग 4-5 सालों से यूट्यूब पर फ्री में क्लासेस प्रोवाइड कर रहा था तो मुझे इस बात का एहसास है कि हर बच्चा पेड कोर्स अफोर्ड नहीं कर सकता। इसी बात का ध्यान रखते हुए हमने इस कोर्स की सभी क्लासेस को बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करने का निर्णय लिया एंड क्लासेस हमारी एप्लीकेशन और यूट्यूब चैनल दोनों ही जगहों पर प्रोवाइड की जा रही हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे दृढ़ संकल्प ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिएगा। इस NCERT Special Course को पूरी तरह से ज्वाइन करने के लिए, पूरे कोर्स का एक्सेस लेने के लिए दृढ़ संकल्प ऐप पर जाकर के हमारे NCERT Special Course को अभी परचेस कीजिएगा। एंड परचेस करते समय अगर आप हमारे कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे तो 20% का डिस्काउंट आपको मिलेगा। कूपन कोड है DRIDH20। सारे के सारे जो वर्ड हैं कैपिटल लेटर में रहेंगे, DRIDH और लास्ट में 20 बिना स्पेस के। इस कूपन कोड का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो इस कोर्स को परचेस करते समय आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। अब आ जाते हैं अपने मुख्य टॉपिक पर और आज के इस चैप्टर को एक एक करके हर एक टॉपिक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला टॉपिक हमें मिलता है कि भाई मौर्य साम्राज्य जिसके ऊपर अशोक सम्राट शासन करते थे, इसके विषय में चर्चा करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली हेडिंग है एक बहुत बड़ा राज्य, एक साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य की स्थापना के बारे में यहां पर पहले जानिएगा। तो पहले बिंदु में कहा जा रहा है अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करता था उसकी स्थापना उसके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने आज से लगभग तेईस सौ साल पहले की थी। अर्थात जो ये मौर्य साम्राज्य था जिसके ऊपर अशोक सम्राट शासन करते थे, इसकी स्थापना उनके दादा यानी इनके पिता के पिता चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। और चंद्रगुप्त मौर्य जो हैं ये मौर्य साम्राज्य के पहले शासक थे। ठीक है, आगे बढ़िएगा। अब जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं इन्होंने अकेले ही इस साम्राज्य की स्थापना नहीं की थी। चाणक्य या फिर इनको कौटिल्य भी कहा जाता है, इन्होंने साम्राज्य की स्थापना में चंद्रगुप्त की सहायता की थी। ठीक है, जो चंद्रगुप्त हैं यहां पर ऐसा भी कहा जाता है कि चंद्रगुप्त तो एक मोहरा थे, साम्राज्य की स्थापना स्थापना करने वाले व्यक्ति चाणक्य ही थे। चाणक्य के कई सारे विचार हमको अर्थशास्त्र नाम की किताब में देखने को मिलते हैं, अगर आप चाहें तो इस किताब में इनके विचारों को पढ़ सकते हैं। ठीक है, अच्छा इसके बारे में ऑलरेडी सभी को पता है चाणक्य कौन थे, चंद्रगुप्त कौन थे, तो और अधिक जानकारी देने की आवश्यकता मेरे हिसाब से नहीं है। हम इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं। जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। जैसे अगर हम मौर्य वंश की बात करें तो मौर्य वंश में कुल मिलाकर के तीन महत्वपूर्ण राजा हुए हैं। इनका वंशानुक्रम है सबसे पहले चंद्रगुप्त, जिन्होंने इस मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। चंद्रगुप्त के बाद में इनका पुत्र राजा बना जिसे जिसका नाम था बिंदुसार, और बिंदुसार के बाद में बिंदुसार का बेटा अशोक। ये तीन महत्वपूर्ण राजा हैं जो कि हमको मौर्य वंश में देखने को मिलते हैं। ठीक है, और कोई भी वंश तब कहा जाता है, एक ही वंश के शासक तब कहे जाते हैं जब एक के बाद एक एक ही परिवार के सदस्य राजा बनते जाते हैं तो उसे एक ही वंश का कहा जाता है। जैसे कि मौर्य वंश के ये तीन शासक एक के बाद एक राजा बने, इसलिए इनको मौर्य वंश का शासक कहा जाता है। अब जो अशोक हैं ये बिंदुसार के पुत्र थे और बिंदुसार जो ये चंद्रगुप्त के पुत्र थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है मौर्य साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। ठीक है, आ, प्रश्न इसके ऊपर पूछा जा सकता है। देखो एक दो प्रश्न यहां पर भी पुटअप होते हैं, मैं बता देता हूं। प्रश्न ये आएगा कि चंद्रगुप्त ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना आज से कितने वर्ष पूर्व की थी, तो तेईस सौ साल पहले। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य ने आ, अब जब मौर्य वंश की स्थापना की तो इनकी सहायता किसने की थी, चाणक्य या फिर कौटिल्य ने। कौटिल्य को और किस नाम से जाना जाता है, चाणक्य के नाम से। चाणक्य को और किस नाम से जाना जाता है, कौटिल्य। ठीक है, इसके अलावा चाणक्य के विचार हमें किस पुस्तक में मिलते हैं, तो अर्थशास्त्र नाम की पुस्तक में मिलते हैं। ठीक है, इसके अलावा प्रश्न यह भी आता है, ठीक है, कि अशोक सम्राट जिस शासन जिस साम्राज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना किसने की, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने स्थापना की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक जो हमारा यहां पर मिलता है वो इनके साम्राज्य के विषय में जानकारी दी गई, उनको डिस्कस करते हैं। तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी, पाटलिपुत्र, याद रखना। इसके अलावा मौर्य साम्राज्य में तीन महत्वपूर्ण नगर थे, एक आपका उज्जैन, दूसरा तक्षशिला और तीसरा आपका पाटलिपुत्र। जैसे कि अगर हम बात करते हैं अपने देश के अलग अलग राज्यों के अंदर, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया या फिर आपका बिहार हो गया या फिर आपका दिल्ली हो गया, ठीक है। तो अलग अलग राज्यों में कुछ महत्वपूर्ण शहर होते हैं, कुछ महत्वपूर्ण नगर होते हैं। जैसे कि अगर हम हमारे उत्तर प्रदेश की बात करें तो एक आपका गुड़गांव हो गया, एक आपका लखनऊ हो गया, एक आपका कानपुर हो गया, सॉरी गुड़गांव तो दिल्ली साइड में आता है, नोएडा, ठीक है, उत्तर प्रदेश का नोएडा हो गया, ठीक है, उत्तर प्रदेश का लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया, इसी तरह से दिल्ली का पटना हो गया। ये कुछ महत्वपूर्ण नगर हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसी तरह से जो पाटली जो मौर्य साम्राज्य था, मौर्य साम्राज्य के जो महत्वपूर्ण नगर थे वो तीन थे, एक आपका उज्जैन, दूसरा तक्षशिला और तीसरा पाटलिपुत्र। इनमें जो पाटलिपुत्र था ये तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी। इसके अलावा अगर हम उज्जैन और तक्षशिला की बात करें तो ये महत्वपूर्ण मार्गों पर स्थित थे स्थित थे। कौन कौन से महत्वपूर्ण मार्ग? अगर हम तक्षशिला की बात करते हैं तो ये उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने के मार्ग पर स्थित था, ठीक है। देखो उस समय पर जो ये मार्ग हुआ करते थे, ये मार्ग बहुत महत्वपूर्ण थे क्योंकि इन मार्गों से व्यापारी और अन्य बहुत सारे लोग गुजरते थे और जो लोग यहां से गुजरते थे उनसे कर लिया जाता था, उपहार लिए जाते थे, ठीक है। और वो टैक्स राज घराने के पास में जाता था, राजा के पास में जाता था, ठीक है। जैसे आज के टाइम पर टोल टैक्स दिया जाता है, इसी तरह से। और याद रखना, जैसे आज के टाइम पर हम देखते हैं जहां कहीं से हाईवे निकल जाता है वो इलाका पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वहां पर आप देखोगे दुकानें बनने लगती हैं, लोग घर बना के रहने लगते हैं, स्कूल बन जाते हैं, कॉलेजेस बन जाते हैं, फैक्ट्रियां बन जाती हैं। इसी तरह से जो ये मार्ग वाली जगह होती हैं ये इंपॉर्टेंट हमेशा रही हैं और आज भी हैं, ठीक है। तो तक्षशिला जो है इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग स्थित था। इसके अलावा अगर हम उज्जैन की बात करें तो उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने के रास्ते में पड़ता था, ठीक है। अगर आपको उत्तर भारत से दक्षिण भारत की ओर जाना है तो उज्जैन से होकर के ही गुजरना पड़ेगा। ये आपका उज्जैन है, ठीक है, ये आपका तक्षशिला है और ये आपका पाटलिपुत्र देखने को मिलता है, ठीक है। तक्षशिला यहां पर मिलता है, कहा जा रहा है तक्षशिला जो है उत्तर पश्चिम यानी कि उत्तर और पश्चिम ये वाला इलाका, ठीक है, और मध्य एशिया, उत्तर पश्चिम से अगर आपको मध्य एशिया की ओर जाना है तो आपको यहीं से गुजरना पड़ता था, ठीक है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट था। अब हम आगे बढ़ते हैं और अशोक के विषय में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि अशोक के बारे में बात दी गई है। देखो हमने पिछली चैप्टर्स में ऑलरेडी पढ़ लिया है कि अशोक ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों के माध्यम से अपनी बात को जनता तक पहुंचाया था, ठीक है। इससे पहले कई सारे शासक हुए लेकिन उन्होंने अभिलेखों अभिलेखों के माध्यम से अपनी बात जनता तक पहुंचाना अच्छा नहीं समझा, फिर उन्होंने इसका उपयोग ही नहीं किया, अभिलेखों का उपयोग नहीं करते थे आमतौर पर, ठीक है। अच्छा, अब अशोक ने जिन शिलालेखों या फिर अभिलेखों का प्रयोग किया उनके संबंध में यहाँ पर जानकारी दी जा रही है। सबसे पहले बिंदु में कहा गया है कि जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले हैं उन्हें लाल बिंदु से दिखाया गया है। इससे ये सारे इलाके साम्राज्य के भीतर थे। अब अगर आप हमारे भारत देश में जो यहां पर मैप भारत का दिया गया है इसमें लाल बिंदुओं को देखोगे, इधर कांधार, इधर लंपक, ठीक है, ये आज आपको पाकिस्तान के भी बाहर का इलाका मिलता है। इधर दक्षिण भारत में ब्रह्मगिरी, एरागुड़ी, मस्की, इधर आपको धौली जौगढ़ मिलता है, और ये आपका लौरिया, ठीक है। इसके अलावा ये कई इलाके मिलते हैं। ये आपका पूर्वी भारत इन्होंने कवर कर लिया, ये आपका पश्चिमी भारत कवर कर लिया, ये दक्षिणी भारत, और इधर तो आपको ये देखने को मिल ही रहा है, ठीक है। उत्तर भारत की तरफ तो ये जा ही रहे हैं, ठीक है। इन्होंने अशोक जो थे, इन्होंने महान अशोक ने अखंड भारत बनाया हुआ था, अखंड भारत, ठीक है। भारत के बहुत बड़े इलाके पर इनकी मतलब पहुंच थी और इनकी सत्ता चलती थी, ठीक है। अब इनके बारे में इनके जो अभिलेख मिले हुए उनको हमने पूरा लिख दिया है, आप पढ़ लीजिएगा, मैं एक बार पढ़ के बता देता हूं। अशोक के शिलालेख हमें जिन इलाकों से देखने को मिलते हैं, एक तो मैप में दिए गए, आप देख लीजिएगा, लाल बिंदु दिए गए, ठीक है, आ, लिख के भी दिए रखे हैं तो उनको मैं बता देता हूं। एक तो कांधार, ठीक है, दूसरा लंपक, तीसरा मनसेरा, चौथा सहबाजगढ़ी, पांच इसके अलावा फिर कलसी, टोपरा, मेरठ, बहापुर जो कि दिल्ली में स्थित है, इसके अलावा लुम्बिनी, रामपुरवा, लौरिया, अरराज, गुज्जर, सारनाथ, कौशाम्बी, रूपनाथ, सांची, इसके अलावा पनगुरिया, गिरना, जौगढ़, जौगढ़ जो कि कलिंग में है और कलिंग का ही सबसे बड़ा युद्ध इन्होंने लड़ा था। कलिंग आज के उड़ीसा का नाम है, ठीक है, आज उड़ीसा कहते हैं, पहले कलिंग कहा जाता था। इसके बाद में सोपारा, सन्नाती, मस्की, एरागुड़ी और ब्रह्मगिरी, इन इलाकों से अभी अशोक के अभिलेख हमें प्राप्त होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं साम्राज्य के प्रशासन की। अब साम्राज्य के प्रशासन की बात की जा रही है तो यहां पर आप ये मत समझना कि केवल अशोक के साम्राज्य के प्रशासन की बात की जा रही है, मौर्य साम्राज्य के प्रशासन की यहां पर बात की जा रही है, ठीक है। जो पूरा मौर्य साम्राज्य था वहां पर किस तरह से प्रशासनिक गतिविधियां चलती थी, इसको आप यहां पर समझ लीजिएगा। पहले बिंदु में कहा जा रहा है चूंकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग ढंग से शासन किया जाता था। जो मौर्य साम्राज्य था छोटा मोटा साम्राज्य बिल्कुल भी नहीं था, एक बहुत बड़ा साम्राज्य था, ठीक है, आपने भी यहां पर देख लिया। इसलिए इसके अलग अलग इलाकों पर अलग अलग ढंग से शासन चलता था, एक ही तरह से पूरे साम्राज्य के ऊपर शासन नहीं चलता था। जैसे कि पाटलिपुत्र और उसके आसपास के जो इलाके थे, पाटलिपुत्र हमने अभी देखा, ठीक है, जो पाटलिपुत्र है ये इनकी राजधानी थी, ठीक है। तो राजधानी के आसपास के जो इलाके थे और राजधानी का जो इलाका था, यहां पर सम्राट का सीधा नियंत्रण रहता था। इन इलाकों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करते थे, ठीक है, जैसे कि आमतौर पर आज भी किए जाते हैं, तो अधिकारियों की नियुक्ति करते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था, संदेश वाहक भी होते थे और संदेश वाहक एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते ही रहते थे, ठीक है। राजा के जासूस अधिकारियों के क्रियाकलापों पर नजर रखते थे और अगर कोई ऐसी मतलब घटना देखने को मिलती थी जहां पर अधिकारी गलत काम कर रहे हैं या फिर कोई मतलब नियम का पालन नहीं कर रहे हैं, तो ये जो जासूस लोग हैं संदेश वाहकों वाहकों तक अपनी खबर पहुंचाते थे और संदेश वाहक जाकर के सम्राट को बताते थे और फिर उसके बाद में यहां पर जो कार्रवाई की जाती होगी उसकी जानकारी यहां पर नहीं दी गई, ठीक है। मतलब यहां पर कार्रवाई की जाती थी, ठीक है भाई, मतलब जासूस घूम रहे हैं, ठीक है, और संदेश वाहक घूम रहे हैं, ठीक है, इन अधिकारियों की क्रियाकलापों पर नजर रखने के लिए, ठीक है। तो मतलब साफ है कि अगर ये अधिकारी गलत होते होंगे तो इनको दंड भी दिया जाता होगा। इसके अलावा इन सब के ऊपर सम्राट था जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था, ठीक है। आ, बहुत ही सिंपल शब्दों में पूरे सम्राट का ब्यौरा यहाँ पर, पूरे साम्राज्य का लगभग ब्यौरा दे दिया गया है। क्या कहा जा रहा है, सबसे पहली बात तो यह कि मौर्य साम्राज्य जो था ये बहुत बड़ा था, ठीक है, और इसके हर इलाकों पर एक ही तरह से मतलब शासन नहीं किया जाता था, अलग अलग तरह से शासन किया जाता था। इसकी राजधानी जो पाटलिपुत्र थी, पाटलिपुत्र के आसपास के इलाकों के ऊपर सम्राट अपना सीधा नियंत्रण रखते थे और यहां से टैक्स इकट्ठा करने के लिए इन सम्राटों ने क्या किया था, अधिकारियों को नियुक्त किया हुआ था, ठीक है। अधिकारी जो थे इनको मंथली वेतन दिया जाता था, ठीक है, और अधिकारियों के ऊपर नजर रखने के लिए उन्होंने जासूसों को रखा था, ठीक है। राजा यानी कि राज परिवार के जो सम्राट थे वो सबसे ऊपर होते थे। इसके अलावा राज परिवार और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ में आ, मिलकर के पूरे साम्राज्य के ऊपर नियंत्रण रखा जाता था। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है मौर्य साम्राज्य, एक मिनट, हाँ, मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे छोटे प्रांत भी थे। अब इतना बड़ा इलाका है तो अलग अलग प्रांत भी होंगे। प्रांत जिन्हें आज के टाइम पर हम राज्य कहते हैं, ऐसे ही पहले प्रांत कहा जाता था, ठीक है। तो अलग अलग कोई छोटे छोटे प्रांत भी थे। इन पर तक्षशिला और उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था, ठीक है। उज्जैन और तक्षशिला को दो ऐसे केंद्र थे जिनसे इन छोटे छोटे प्रांतों के ऊपर शासन चलाया जाता था। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर भी नियंत्रण रखा जाता था, ठीक है। कुछ क्षेत्र, कुछ हद तक क्या किया जाता था कि पाटलिपुत्र से इन इलाकों के ऊपर नियंत्रण रखा जाता था, लेकिन अधिकतर जो अन्य केंद्र थे जैसे कि उज्जैन और तक्षशिला, इनको प्रांतीय राजधानियों का दर्जा दिया गया था। इन प्रांतीय राजधानियों से पूरे इलाके को नियंत्रित किया जाता था, ठीक है। इसके अलावा आगे कहा जा रहा है, एक मिनट, हाँ, इसके अलावा आगे कहा जा रहा है कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अक्सर राजकुमार को वहां राज्यपाल अर्थात गवर्नर बना करके भेजा जाता था। भाई देखो, कुछ हद तक तो ये हो गया कि भाई जहां तक संभाल पाएंगे वहां तक संभालेंगे, लेकिन जब चीजें कंट्रोल में नहीं रहती होंगी तब जो राजकुमार होते थे यानी कि राजा का बेटा, उसको राज्यपाल अर्थात गवर्नर के रूप में इन प्रांतीय राजधानियों में भेजा जाता था, उज्जैन, तक्षशिला और उज्जैन में, जिससे कि यहां पर घटित होने वाली घटनाओं को ये कंट्रोल कर सके। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था। माने स्थानीय परंपराओं और नियमों को माने बिना तो शासन कर ही नहीं सकते थे उस टाइम पर, तो स्थानीय परंपराएं और जो नियम थे वो यहां पर माने जाते थे। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है, एक मिनट, हाँ, अगले पॉइंट में कहा जा रहा है प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे, यानी कि जो हमने प्रादेशिक केंद्रों की भी बात की है, ठीक है, इसके इनके बीच में विस्तृत क्षेत्र थे, यानी कि बहुत बड़े बड़े इलाके थे, और इस इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखते थे। कहने का अर्थ यह है कि भाई जो हमने यहाँ पर प्रांतीय केंद्र देखे, ठीक है, जो अलग अलग प्रांतीय इलाके थे, जो प्रांत थे, इन केंद्रों की अगर आप विस्तृत क्षेत्र को देखोगे, ठीक है, तो बहुत बड़े बड़े इलाकों में ये केंद्र फैले हुए थे, ये प्रांत फैले हुए थे। इसलिए ये क्या करते थे, पूरे के पूरे प्रांत के ऊपर नियंत्रण ना रख करके, ठीक है, इन इलाकों में जो मार्ग होते थे और जो नदियां होती थी, इन नदियों और मार्गों के ऊपर खास नियंत्रण रखते थे, पूरे इलाके को अपने अधीन रखते थे, यहां से टैक्स भी लेते थे जितना मिल पाए उतना, लेकिन जो नदियां थी और मार्ग थे इनको अपने नियंत्रण में खास तौर से रखा जाता, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे, क्योंकि यहां से उन्हें कर और नजराना भेंट के रूप में आ, संसाधन मिलते थे, ठीक है, कर और नजराना के रूप में संसाधन यहां से मिलते थे, कर मिल जाता था, ठीक है। जो व्यापारी गुजरते थे, तीर्थयात्री या और यात्री गुजरते थे, तीर्थयात्री तो मतलब क्या ही कहेंगे, बहुत कम थे, मतलब जो यात्री गुजरते थे और जो व्यापारी गुजरते थे वो इनको यहां से कर और नजराना जो कि भेंट के रूप में लिया जाता था देते थे। अर्थशास्त्र में लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था, और इन चीजों का व्यापार करने के लिए जो या, जो व्यापारी थे वो इन्हीं मार्गों से गुजरते थे। जब इन मार्गों से गुजरते थे तब इन व्यापारियों से यही चीजें भेंट और नजराने के रूप में ली जाती थी। यहां से संसाधन नजराने के रूप में एकत्रित किए जाते थे, नजराना अर्थात भेंट के रूप में, ठीक है। और अंत में जंगल वाले इलाके आते हैं, वहां रहने वाले लोग काफी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम, ठीक है, मधु अर्थात शहद और मोम, ठीक है, मोम तो हम सभी लोग जानते हैं, मोम जैसी चीजें ला करके थे। यानी कि जंगल में रहने वाले लोगों से ये उम्मीद करते थे कि जंगल के जो उत्पाद हैं वो हमारे मौर्य साम्राज्य के अधिकारियों को ला करके दो, ठीक है, बाकी आप लोग आजाद होकर के रहो। तो आजाद होकर के जंगल के जो निवासी थे वो रहते थे। साम्राज्य का प्रशासन कैसे चलता था ये हमने यहाँ पर देख लिया। अच्छा, कर नजराने की भी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो जहां कर नियमित ढंग से इकट्ठा किया जाता, जो कर था वो नियमित रूप से लिया जाता, लेकिन वही अगर हम नजराने की बात करें तो ये अनियमित रूप से जब भी संभव हो पाता था विभिन्न चीजों के रूप में प्राय ऐसे लोगों से लिया जाता था जो अपनी इच्छा से इसे दे सकते थे। जबरदस्ती नहीं है कि सभी लोग नजराना दो, नहीं, मतलब अपनी इच्छा से जो भी व्यक्ति नजराना देना चाहे वो यहां पर इसे सम्राट को दे सकता था, ठीक है। तो ये समय समय पर जब भी संभव होता था नजराना इकट्ठे किए जाते थे, लेकिन जो कर है ये नियमित रूप से लिया जाता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब राजधानी में सम्राट, काफी अच्छा टॉपिक ये दिया गया राजधानी में सम्राट। इसमें बताया गया है कि उस समय के जो सम्राट थे वो कैसे रहते थे। पहले बिंदु में कहा जा रहा है मेगस्थनीज जो कि चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे। ये चंद्रगुप्त के चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहते थे, ठीक है, उपस्थित होते थे। कौन थे? आ, इनका नाम था मेगस्थनीज और ये सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे, ठीक है, आ, का राजदूत था। मेगस्थनीज ने भारत में जो कुछ भी देखा उसका विवरण दिया। विवरण एक पुस्तक में दिया जिसका नाम इन्होंने I think indica रखा है, इंडिका नाम की पुस्तक है। इस पुस्तक में इन्होंने यहां पर जो कुछ भी देखा उसका विवरण दिया था, ठीक है। अच्छा, इस विवरण से हमें काफी सारी जानकारी मिलती है। मेगस्थनीज के विवरण से पता चलता है कि सम्राट को सोने की पालकी में जनता के सामने ले जाया जाता था। जनता के सामने ऐसे नहीं जाते थे, जनता के सामने जब जाते थे तो सोने की पालकी में जाते थे तथा उनके जनता के सामने जाने पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता था कि भाई राजा आ रहे हैं हमारे, ठीक है, राजा आ रहे हैं तो शोभा यात्राएं निकाली जाए और जश्न किया जाए, ठीक है, तो जश्न मनाया जाता। अगले पॉइंट में आलंग रक्षक, ठीक है, एक मिनट।
हाँ, अंगरक्षक अलंकृत हाथियों पर सवार रहते थे। अंगरक्षक अर्थात जैसे आज के टाइम पर आप बॉडीगार्ड कहते हो तो बॉडीगार्ड, ठीक है, जो इन जो सम्राट के बॉडीगार्ड होते थे ये अलंकृत हाथियों यानी कि सजे हुए हाथियों के ऊपर सवार होते थे। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर के अपने साथ चलते थे, पेड़ों के खोल के अंदर घुस जाते होंगे, ठीक है, या फिर पेड़ों को उखा उठा करके किसी से पेड़ कटा हुआ होगा, ठीक है, तो पेड़ों को लेकर के अपने साथ चलते थे। इसके अलावा इस पर प्रशिक्षित तोतों का झुंड भी होता था जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता था। मतलब क्या सम्राट की उस समय मतलब मौज होगी, मतलब कितनी मतलब आ, कह नहीं सकती कुछ यहां पर है, कितनी पूंछ होगी सम्राट की कि सम्राट जब आ रहा है तो शोभा यात्राएं निकाली जा रही हैं, जश्न मनाए जा रहे हैं, अलंकृत हाथियों के ऊपर बॉडीगार्ड बैठे हुए हैं। इसके अलावा प्रशिक्षित तोतों का झुंड उसके सर के आसपास मंडरा रहा है, अंगरक्षक जो हैं वो पेड़ों को लेकर के चल रहे अपने साथ में हैं। इसके अलावा सम्राट के चारों ओर मतलब प्रशिक्षित तोतों का झुंड चल रहा है कि भाई अगर कोई भी आक्रमण करने के लिए आता है तो ये तोते उसके ऊपर आक्रमण करेंगे। और राजा को हमेशा चूंकि डर रहता था कि कोई उसकी हत्या ना करे, इसलिए हथियारबंद महिलाओं से राजा हमेशा घिरा रहता था। मतलब क्या उच्च लेवल की सिक्योरिटी थी। आगे कहा जा रहा है उसके खाना खाने से पहले खास नौकर उस खाने को चखते थे कि कहीं खाने में जहर तो नहीं मिला दिया। इसके अलावा ये जो सम्राट थे लगातार दो रातों तक एक ही कमरे में नहीं सोते थे। मतलब किस लेवल की सिक्योरिटी रही होगी आप इस बात का अंदाजा इसी से लगा सकते हो। आगे कहा जा रहा है और पाटलिपुत्र आधुनिक पटना के बारे में भी यहां पर बताया जा रहा है, जो पाटलिपुत्र है आधुनिक पटना जिसे हम आज पटना कहते हैं, इसके बारे में भी मेगस्थनीज ने विवरण दिया है। तो इसमें कहा गया है कि एक विशाल और खूबसूरत नगर है ये, ठीक है, जो पटना है इसके बारे में कहा जा रहा है कि उस समय एक विशाल और खूबसूरत नगर था। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा था, प्राचीर अर्थात दीवार। जो नगर है पूरे के पूरे नगर को एक विशाल दीवार से घेरा गया था, चारों तरफ से दीवार बना दी गई थी, ठीक है, जिसमें चार सौ पचहत्तर, चार सौ सत्तर बुर्ज, बुर्ज यानी कि खंबे, खंभों आपने देखा हो ना, खंबे बने होते हैं, खंबे के ऊपर व्यक्ति के खड़े होने की जगह होती है, ठीक है, तो बुर्ज से घिरा हुआ था, ठीक है, बुर्ज 570 बुर्ज थे। एक तो क्या है कि जैसे मान लेते हैं कि इतना, एक मिनट थोड़ा सा ढंग से इसको एक्सप्लेन करते हैं। आज का पटना जो आप देखते हो ना, यही प्राचीन काल में आपका आ, मतलब आ, नगर था। आ, प्राचीन काल में पाटलिपुत्र कहा जाता। अब जो पाटलिपुत्र है, मान लेते हैं पाटलिपुत्र पूरा इतने इलाके में फैला हुआ है, ठीक है, तो इसको सबसे पहले चारों तरफ से चार दीवारी से घेर दिया गया, ठीक है। फिर चार दीवारी से घेरने के बाद में 570 बुर्ज बनाए गए, जैसे कि एक यहां बना दिया, एक यहां बना दिया, एक यहां बना दिया, ऐसे, ठीक है, ऐसे 570 बुर्ज बनाए गए थे, ठीक है। 570 बुर्ज बुर्ज थे आ, मतलब एक प्रकार से कमरे के रूप में कह सकते हो, जो कि दीवार के ऊपर कमरे की तरह होता था, ठीक है, यानी कि पूरा नीचे से ऊपर तक गया है, ठीक है, कमरे के रूप में, और उसके ऊपर से देख रेख की जाती थी। आज के टाइम पर भी आप देखते हो, ठीक है, बुर्ज बनाए। इसके अलावा चौसठ पूरे द्वार थे, पूरे साम्राज्य के आसपास जो ये प्राचीर बनाई गई थी, दीवार बनाई गई थी, इस दीवार में चौसठ प्रवेश द्वार थे जहां से व्यक्ति आ और जा सकते थे।
दो और तीन मंजिल वाले घर इसमें देखने को मिलते थे। लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने थे। एक तो लकड़ी और इसके अलावा कच्ची ईंटों, इनसे बने हुए घर यहाँ पर देखने को मिलते थे। आमतौर पर दो मंजिल या फिर अधिकतम तीन मंजिल के घर यहाँ पर देखने को मिलते थे। राजा का महल जो था वो काठ का बना था, ठीक है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया था। काठ एक विशेष प्रकार की लकड़ी होती है जो जंगलों से प्राप्त की जाती है, ठीक है, तो काठ से बना था जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत, यानी कि बहुत ही अच्छे ढंग से इसके ऊपर डिजाइन की गई थी और पत्थर की नक्काशी से अलंकृत यानी कि सजाया भी गया था, ठीक है। ये चारों तरफ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरे से घिरा था, ठीक है, यानी कि आसपास चिड़ियां देखने को मिलती हैं, बगीचे बनाए गए थे, यानी कि बहुत ही सुंदर इलाका ये था उस समय, ठीक है, जिसका वर्णन इन्होंने किया। अब हम बात करते हैं अशोक सम्राट की, जो कि एक अनोखे सम्राट थे, क्योंकि इनको महान अशोक कहा गया है, ठीक है। इन्होंने एक ऐसा युद्ध लड़ा था जो कि उस समय का सबसे भयानक युद्ध कहा जाता है, ठीक है। आप बात करते हैं इनकी, ठीक है। तो कहा जा रहा है अशोक ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों के द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की थी। अशोक के ज्यादातर अभिलेख हमको प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में मिलते हैं। प्राकृत भाषा यानी कि जिस इलाके में अभिलेख को लगाते थे वहां की भाषा में उस अभिलेख को लिखा जाता था, ठीक है। और लिपि कौन सी, तो ब्राह्मी लिपि में लिखा जाता। लिपियों के बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। आगे कहा जा रहा है कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का अभिलेख। कलिंग का इन्होंने युद्ध लड़ा था जो कि इनका सबसे बड़ा युद्ध था, सबसे भयानक युद्ध था। तो इस युद्ध का इन वर्णन करता हुआ इनका ही अब एक अभिलेख है जिससे हमें इसके बारे में पता चलता है, ठीक है। तो कहा जा रहा है कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है, जो आपका उड़ीसा है इसी उड़ीसा का प्राचीन नाम कलिंग था, ठीक है। अशोक ने अपने एक अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया है। उसने कहा है कि राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की, यानी कि राजा जब ये बने तो राजा बनने के आठ साल तक इन्होंने क्या किया क्या नहीं किया। आठ साल मतलब इन्होंने युद्ध भी किया होगा काफी लंबे समय तक, ठीक है। आठ साल बाद इन्होंने कलिंग को जीत लिया, कलिंग के ऊपर विजय प्राप्त की। लगभग इसमें डेढ़ लाख लोगों को बंदी बना लिया गया, एक लाख से ज्यादा लोग इसमें मारे गए। मतलब उस समय देखो जब जनसंख्या इतनी कम थी तब एक लाख लोग इस युद्ध में मारे गए हैं और डेढ़ लाख लोगों को बंदी बनाए गए। लगभग पूरे उड़ीसा को उजाड़ डाला था इन्होंने, ठीक है। आगे कहा जा रहा है इससे मुझे अपार दुख हुआ। भाई एक पूरे राज्य को उजाड़ डाला, डेढ़ लाख लोगों को बंदी बनाया बनाया गया, एक लाख से अधिक लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया। ये सब देखने के बाद में जो ये अशोक सम्राट थे इनको अपार दुख हुआ, ऐसा इन्होंने अपने अभिलेख में लिखा है। जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो लाखों लोग मारे जाते हैं और बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं। इसमें ब्राह्मण और श्रमण भी मारे जाते हैं, यानी कि ब्राह्मण जो ब्राह्मण तो हम सभी जानते हैं, श्रमण यानी कि जो सन्यासी लोग होते हैं, ठीक है। तो ब्राह्मण और सन्यासी लोग जिनका ये लोग आदर सम्मान करते थे, ऐसे लोगों को भी इसमें मारना पड़ता है, ठीक है।
और अगर हम जैसे कि मुगल काल की बात करते हैं ना कि मुगलों ने मंदिरों को लूटा, मंदिरों को ऐसे नहीं इन्होंने लूटा, मजबूरी थी, उसमें बैंकें नहीं हुआ करती थी, सारा का सारा खजाना मंदिरों में छुपाया जाता था। और भाई खजाना लेने के लिए मंदिरों को तोड़ना पड़ेगा, मंदिरों को लूटना पड़ेगा, क्योंकि सारा खजाना आपने मंदिर के पास में रख दिया, ठीक है, मंदिर में रख दिया। अब जब तक मंदिर में जाएंगे नहीं तब तक खजाना नहीं मिलेगा, और मंदिर में मूर्ति के नीचे छिपा दिया तो मूर्ति हटाओगे नहीं तो भाई खजाना कहां से मिलेगा, इसलिए ये लोग मंदिरों को तोड़ा करते थे, ठीक है। और जब मंदिर में जाते थे तो यहाँ के लोग विरोध करते थे, यहाँ की जनता विरोध करती थी, तब मंदिर को नष्ट करना पड़ा, ठीक है। ऐसे यहाँ पर कहा जा रहा है, अशोक के द्वारा कहा गया है कि भाई जब युद्ध किया जाता है तो लाखों लोग मारे जाते हैं, लाखों लोग बंदी बनाए जाते हैं, और इसमें ब्राह्मण और जो संन्यासी लोग होते हैं इनको भी मारना पड़ता है, ठीक है। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है कलिंग युद्ध में जनहानि से दुखी होकर अशोक ने धम्म का पालन करने और दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया। धम्म जो है इसका अर्थ होता है धर्म, ठीक है, धर्म का जो अर्थ होता है वो धर्म, ठीक है, ये एक प्राकृत शब्द है, उस समय इस्तेमाल किया गया होगा। कलिंग अभिलेख में धम्म के विषय में अशोक ने कहा है कि मैं मानता हूं कि धम्म के माध्यम से, यानी कि धर्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज्यादा अच्छा है। इन्होंने कहा कि भाई हम बलपूर्वक विजय पाएंगे, उससे लाखों लोगों की मृत्यु होगी, बहुत मतलब हिंसा होती है, उससे अच्छा है कि हम लोगों का धर्म के माध्यम से दिल जीतें। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूं ताकि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धम्म को कैसे बढ़ाया जाए। अच्छा, अब मैं यहां पर आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं। अब मुझे एक बात बताओ, अशोक सम्राट जो कि इतना महान शासक था, ठीक है, जब उसने ये कलिंग विजय किया था तो कलिंग विजय करने के बाद उसने युद्ध ना करने का निर्णय ले लिया था, ठीक है, और उसने कभी युद्ध किया भी नहीं। लेकिन इसके बाद भी किसी भी शासक ने इनके साम्राज्य के ऊपर आक्रमण करने की सोची भी नहीं। जानते हो क्यों? क्योंकि उन सभी को पता था कि हथियार डाले हैं, ठीक है, हथियार डाले हैं, चलाना नहीं भूला है। अगर फिर से कहीं इसने हथियार खड़ा कर लिया तो हम सबकी छठी पसनी याद दिला देगा, ठीक है। अगर ये जो अशोक सम्राट थे, ये इन्होंने अपने हथियार ना डाले होते तो क्या होता? इन्होंने अपने हथियार डाल करके युद्ध ना करने का निर्णय लेकर के सही किया या गलत किया? मैं इसकी दो तीन वजहें आपको बता देता हूं। अगर इन्होंने हथियारों को ना डाला होता, यानी कि जो इन्होंने मतलब आ, आ, युद्ध ना करने का निर्णय ना लिया होता, तो हो सकता है कि भाई आज हमारा जो भारत देश है ये अखंड भारत होता और भारत का विस्तार बहुत बड़े इलाके में होता, ठीक है, बहुत बड़े इलाके में भारत का विस्तार देखने को मिलता और हो सकता है कि हमारा देश गुलाम भी ना होता। लेकिन इसके साथ में एक हमको आ, मतलब आ, कहते ना कि भाई अच्छाई के साथ में बुराई भी देखने को मिलती है, ठीक है। अगर आपको कुछ मिल रहा है तो उसके साथ में आपको कुछ देना भी पड़ेगा। हो सकता है कि भाई अगर ऐसा होता तो आज हमारा राज्य लोकतांत्रिक देश नहीं बन पाता, हमारा देश लोकतांत्रिक देश नहीं बन पाता, एक राज व्यवस्था कायम रहती, ठीक है, और यहां पर ब्राह्मणों का वैसा ही प्रतिनिधित्व, ब्राह्मणों का वैसा ही दबदबा रहता, ठीक है। और इसके अलावा जैसे आपने किम जोन वाला राज्य देखा है, किम जोन का शासन चलता है कोरिया वाला, ठीक है, ऐसा ही शासन हमारे देश में भी होता, लेकिन हमारे देश का पूरी दुनिया में बोलबाला होता, इसकी तो मैं गारंटी ले सकता हूं। अगर अशोक सम्राट ने हथियार ना डाले होते, अपने आने वाली पीढ़ी को भी अपनी जैसी शिक्षा प्रदान की होती। अब आप मुझे बताओ कि अशोक सम्राट ने जो युद्ध ना करने का निर्णय लिया वो सही लिया या गलत लिया? ठीक है, इसका निर्णय मैं आपके ऊपर रखता हूं। ठीक है, तो अशोक ने वैसे एक अभिलेख लिखवाया था, उसमें कहा था कि भाई आ, ना तो हम युद्ध करेंगे और ना ही हमारे आगे आने वाली पीढ़ी जो है वो युद्ध करे। ठीक है, इसके बदले उन्होंने कहा कि भाई धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना चाहिए। लेकिन अंग्रेजों के सामने जब हम धम्म के माध्यम से उनका दिल जीतने के लिए गए तो उन्होंने हमें गुलाम बना लिया, और गुलाम बनाने के बाद में लगभग डेढ़ सौ सालों तक बहुत मार मारी, इतनी मार मारी कि हमारे गांधी जी अहिंसा के पुजारी बन के खड़े हुए। हमारे यहाँ के लोगों को मतलब कितनी ही परेशानियां झेलनी पड़ी जो हमने अहिंसा की बात की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट जो हमारा रहेगा वो है अशोक का धम्म क्या था। अशोक का धम्म क्या था? देखो, जब आपके पास में ना ताकत होती है तब आप अगर ये कहोगे कि भाई राधे राधे जपो तो भी लोग जपेंगे, आप कहोगे कि भाई नहीं राम राम जपो लोग जपेंगे, आप कहो कि रावण रावण जपो लोग जपेंगे। लेकिन आपके पास ताकत नहीं होगी और आप कहोगे कि हम अहिंसा के पुजारी हैं, ठीक है, और आपके एक गाल पे कोई थप्पड़ मारेगा, आप दूसरा गाल आगे करोगे, दूसरे गाल पर भी थप्पड़ बैठेगा। अशोक ने धम्म का पालन करने के लोगों को संदेश दिया, लोगों ने माना क्योंकि अशोक के पास में ताकत थी। ठीक है, और अशोक अगर अशोक ने तलवार रखी थी, ठीक है, चलाना नहीं भूला था अशोक। ठीक है, अगर लोगों को पता था कि अगर हम इसकी बात नहीं मानते हैं, ठीक है, तो अशोक ने अगर तलवार उठा ली तो हम सबको खत्म कर देगा, इसलिए इसकी बात को जहां तक इसने अपने संदेश भेजे लगभग सभी ने इसकी बात को माना। ठीक है, आगे बढ़ते लोगों ने समझा कि भाई ये एक ऐसा क्रूर शासक था जो सुधर के रास्ते पर आ रहा है तो इसका हम साथ देते हैं। ठीक है, आ, मतलब ताकत थी इसलिए ऐसा कर पाए, ताकत नहीं होती तो क्या ही कर पाते। अगला पॉइंट है अशोक का धम्म क्या था। पहले बिंदु में कहा जा रहा है धम्म शब्द का अर्थ होता है धर्म। ठीक है, ये संस्कृत के धर्म शब्द का प्राकृत रूप है। ठीक है, धम्म को हम लोग धर्म भी कहते हैं। ठीक है, धर्म का प्राकृत रूप है। ठीक है, जो धम्म शब्द है इसे संस्कृत में धर्म कहा जाता है। अशोक के धम्म में किसी भी देवता की पूजा अथवा कर्म कांड की आवश्यकता नहीं थी, ना तो इसमें किसी देवता की पूजा करनी है ना ही कर्म कांड करना है। अशोक ने जगह जगह जाकर के लोगों को धम्म की शिक्षा देने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की थी। इन अधिकारियों को धम्म महामात्य के नाम से जाना जाता था। धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने कई संसाधनों का सॉरी कई साधनों का प्रयोग किया था। धम्म बेसिकली क्या है कि धर्म है। ठीक है, इन्होंने कहा कि भाई आ, क्या कहा था वो भी अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं स्तंभों पर खुदवाए थे, शिलालेख लगवाए थे, कई सारे स्तंभ यानी कि खंभों के ऊपर अपने अभिले अपने आदेशों को खुदवाया था। ठीक है, उनसे अधिकारियों के आदेश उसने अधिकारियों को आदेश दिया था कि वे राजा के आदेश को उन लोगों को पढ़ के सुनाएं जो खुद नहीं पढ़ सकते, यानी कि जनता तक अपनी बात पहुंचाने की हर भरसक प्रयास इन्होंने किया था। ठीक है, पहला तो प्रयास यही हो गया कि इन्होंने अपने संदेशों को अभिलेख के माध्यम से अलग-अलग स्थानों तक भिजवाया, अभिलेख अलग-अलग स्थानों पर लगवाए, फिर अधिकारियों की नियुक्ति कर दी कि जो लोग इन अभिलेखों को पढ़ नहीं सकते उनको पढ़ के सुनाओ, ठीक है। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका यहां पर दूत भी भेजे थे। ये कुछ ऐसे देश हैं जहां तक पर इन्होंने अपने दूतों को भेजा था कि यहां पर जाओ और प्रचार करो, ठीक है। अपनी प्रजा के लिए अशोक का संदेश क्या था उसको भी यहां पर देख लो। बेसिकली यहां पर जिन्होंने जिस धर्म का बहुत अधिक प्रचार किया था, इन्होंने धम्म का, लेकिन इसमें बौद्ध धर्म का काफी अधिक प्रचार देखने को मिलता है। अच्छा, इनका संदेश क्या था, इनका जो धम्म था उसमें क्या संदेश दिया गया था? अशोक ने बच्चों के जन्म, यात्राएं शुरू करने या फिर विवाह आदि के अवसरों पर किए जाने वाले अनुष्ठान और कर्म कांडों के स्थान पर मानवता का संदेश अपनी प्रजा को दिया। इन्होंने कहा कि भाई जो आप ये कर्म कांड करते हो कि भाई आपके घर में बच्चा हुआ तो आपने क्या किया कि भाई मार डीजे, आज के टाइम पर जैसे डीजे लगवाते हैं उसी तरह से पहले मार प्रोग्राम किए जाते होंगे, अनुष्ठान किए जाते होंगे कि भाई हम यज्ञ करवाएंगे, हमारा बच्चा हुआ, हम आ, मतलब पाठ करवा रहे हैं, पूरे के पूरे भागवत का पाठ करवा रहे हैं, हम यात्रा शुरू करने जा रहे हैं तो भाई अनुष्ठान करेंगे, हम विवाह कर रहे हैं तो भाई बहुत बड़े बड़े कर्मकांड हो रहे हैं। हमने इस, जैसे कि अभी आपने अंबानी जी को देखा, विवाह किया और उसका सारा का सारा बोझ जनता के ऊपर डाल दिया कि लोग खर्चा उठाओ, ठीक है। तो इस तरह के कामों को करने के लिए इन्होंने मना किया था। इन्होंने कहा ऐसे काम करने की कोई आवश्यकता नहीं, मानवता को इन्होंने प्रेरित किया। इन्होंने कहा कि मानवता लाओ अपने अंदर, ठीक है। इन्होंने मानवता का संदेश दिया था। इन्होंने कहा कि भाई जीवों पर दया करो, जैसे कि बौद्ध और जैन धर्म में कहा गया था। ब्राह्मणों व श्रमणों, ठीक है, जो ब्राह्मण हैं और इसके अलावा जो सन्यासी वर्ग के व्यक्ति हैं इनको दान दो, ठीक है। इसके अलावा दास और जो नौकर लोग हैं इनसे अच्छा व्यवहार करो। ब्राह्मणों और श्रमणों को दान, दासों व नौकरों से अच्छा व्यवहार शामिल है, जो कि इन्होंने कहा था। इनके जो आ, मतलब संदेश थे उसमें ये हमें देखने को मिलता और यही इनका धर्म था, यही इनका धर्म था, ठीक है। मानवता का संदेश यही इनका धर्म था। अब ब्राह्मी लिपि की बात कर लेते हैं तो आधुनिक भारत की ज्यादातर लिपियां जैसे कि देवनागरी, तमिल, बांग्ला, मलयालम, ये सभी की सभी लिपियां ब्राह्मी से ही निकली। अगर हम आरंभिक लिपि देखें तो इस प्रकार की है, ठीक है। ये आ है, ये आ बना हुआ है, ठीक है। देवनागरी में आ ऐसे बनाया जाता है, आरंभिक ब्राह्मी में इसे बनाया जाता है, देवनागरी हिंदी ये हो गई, बांग्ला में आ को ऐसे बनाया जाता है, मलयालम में आ को ऐसे बनाया जाता है और तमिल में आ को ऐसे बनाया जाता है। तो ये विभिन्न प्रकार की लिपियां हैं, ठीक है। आ, अगर देखें तो आरंभिक ब्राह्मी जो थी वो ये थी, फिर इससे ये बन गई हिंदी, बांग्ला, फिर इससे ये ऐसे बांग्ला बन गई, ठीक है। पहले इसमें क्या है कि त्रा बनाया जाता था, फिर दो चूल्हे बनाए जाने लगे, फिर एक ही चूल्हा रह गया, ठीक है। फिर इसमें कई सारे चूल्हे बन गए, फिर चूल्हे बनाकर एक तीर भी बना दिया गया इसमें, ठीक है। तो ऐसे जो लिपियां हैं एक ही लिपि से निकली हैं, ठीक है, ब्राह्मी लिपि से ही ये सारी लिपियां उत्पन्न हुई हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे इसका पूरा विकास क्रम देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट इसको इससे कंपेयर करोगे तो आपको ज्यादा वो देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। आ, पूरे की पूरी परिवर्तन को देखोगे तो आपको पता चलेगा। आगे कहा जा रहा है यहां पर आ अक्षर को अलग अलग भाषाओं में, अलग अलग भाषा की लिपियों में दिखाया गया, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। ये आगे कहा जा रहा है हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं, हम सभी आपने अगर एक रुपए, दो रुपए, दस रुपए, पांच रुपए का सिक्का देखा होगा तो उसके ऊपर ये शेरों का चित्र हमें देखने को मिलता है, ठीक है। ये शेरों वाला स्तंभ है, ठीक है। हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काट कर बनाया गया था और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। अच्छा, जो ये अशोक स्तंभ वाला शेरों का मुखौटा, हमें शेरों का मतलब ये शेरों का चित्र देखने को मिलता है, ठीक है। ये जो अशोक स्तंभ वाला है, ठीक है, ये अगर आप शेरों का स्तंभ देखोगे, ठीक है, ये अशोक सम्राट के, ठीक है, अशोक सम्राट के शासन को दिखाता था। ये चारों तरफ शेर के मुंह है, ठीक है, और इसे अभी भी बनाया गया है, ठीक है, शेरों वाला स्तंभ है ये, इसमें चारों तरफ शेर के मुंह होते थे और ये अशोक सम्राट के साम्राज्य को दिखाने का प्रयास करते थे, ठीक है। अशोक को इसमें शेर के रूप में दिखाया गया है, ठीक है, और जिधर तरफ मुंह करे शेर उधर तरफ जा सकता है, यानी कि चारों दिशाओं में अशोक सम्राट का शासन फैला हुआ है, उसको प्रदर्शित करने के लिए एक तरह से इसको दिखाया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अभी जो हमारे मोदी जी हैं उन्होंने इसको रिक्रिएट करवाया है, इसका एक बहुत बड़ा आ, मतलब इनोग्रेशन भी किया गया था। उसमें बताया गया कि शेर जो है वो बहुत ज्यादा मतलब डरावने दिखाई दे रहे हैं, शेर जो है उनको बहुत ज्यादा मतलब एग्रेसिव दिखाया गया है, ठीक है। तो इसके ऊपर बहुत सारे मीम्स भी बने थे। अगला जो हमारा पॉइंट है वो है उत्कृष्ट पॉलिश वाले पत्थर की मूर्ति, ठीक है, जो पत्थर की मूर्ति दी गई है ये बिहार के रामपुरवा में एक मौर्यकालीन स्तंभ पर का हिस्सा है। इसे अभी राष्ट्रपति के भवन में रखा गया है, राष्ट्रपति के भवन में रखा गया, इसलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यह उस समय की मूर्तिकला का एक नमूना है, ठीक है, इसे राष्ट्रपति भवन में देकर रखा गया है। अगला है चीन की दीवार। ये मतलब एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फैक्ट पे आधारित, इसलिए इसको हमने रख लिया। बाकी मतलब हमारे भारत के इतिहास में नहीं है, विश्व के इतिहास से आता है, थोड़ा सा रिलेट करता है, इसलिए समझो। चीन की दीवार के विषय में आ, पहले पॉइंट में कहा जा रहा है मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा पहले, यानी कि मौर्य साम्राज्य को अगर हम देखें तो आज से लगभग तेईस सौ साल पहले इसकी स्थापना हुई और चीन की दीवार बननी शुरू हुई थी आज से लगभग चौबीस सौ वर्ष पूर्व पहले, ठीक है। चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया था। इसे बनाने का उद्देश्य उत्तरी सीमा पर पशुपालक लोगों के से रक्षा करना था। अगले 200 वर्षों तक इस दीवार का निर्माण कार्य चलता रहा क्योंकि साम्राज्य की सीमाएं बदलती रहीं, ठीक है, कि सॉरी अगले 2000 वर्षों तक, ठीक है। देखो जब चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया गया था तो उसके पीछे का कारण ये नहीं था कि उनको अपने साम्राज्य की रक्षा करनी है, उनको यहाँ के पशुपालकों से डर लगता था। यहाँ के जो चरवाहे हैं वो उनकी सीमा में घुस जाते थे और अपने जानवरों को चराया करते थे, और अगर उनसे लड़ने आओ, भाई पशुपालक ऐसे लोग होते हैं कि इनसे आप लड़ नहीं सकते। हमारे गांव में बहुत सारे ऐसे पशुपालक हैं कि अगर उनके जानवर आपके खेत में घुस गए, ठीक है, और वो जाकर चरने लगे, ठीक है, ऐसे मैं मैं जब रहता देखता हूं।
काफी समय पहले की बात है, आज से लगभग 3-4 साल पहले की, अगर जानवर आपके खेत में घुस गए और वो खाने लगे, ठीक है, और पशुपालक नहीं देख पाए और आपने आकर देख लिया, ठीक है, और आप उनसे कह रहे हो कि जानवर इसमें क्यों घुसे, तो वो मतलब लड़ने लगते थे कि मैं नहीं देख पाया, तुम ऐसे कैसे कह सकते हो हमसे, ठीक है। तो पशुपालकों से लड़ना मतलब बहुत कठिन होता है, ठीक है। हमारे यहाँ पर अगर मतलब क्या है कि उनसे लड़ आओ, ठीक है, तो दूसरे तीसरे दिन वो खुद जाकर के अपने जानवरों को उसमें छोड़ के खिला देते थे और जब तक आप आओगे वो हटा लेते थे, फिर कहते थे हमें क्या पता किसने खिलाया, ठीक है। तो चीन के जो, जो दीवार का निर्माण किया गया इन पशुपालकों से रक्षा करने के लिए किया गया, इन पशुपालक लोगों से रक्षा करने के लिए इस दीवार का निर्माण किया गया था और इस दीवार का निर्माण अगले 2000 वर्षों तक चलता रहा, क्योंकि साम्राज्य जो था इसकी सीमाएं बदलती रहीं, भाई आज हमने जीत लिया कल तुमने जीत लिया, तो साम्राज्य की सीमाएं बदलती रहीं। यह दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर और ईंट से बनी हुई है। इसकी ऊपरी सतह सड़क जैसी चौड़ी है और इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को काम करना पड़ा था। हर 100-200 मीटर की दूरी पर निगरानी के लिए बुर्ज बनाए गए, जैसे कि ये दीवार जा रही है, ठीक है, ये ऐसी दीवार जा रही है, भाई 100-200 मीटर की दूरी पर बुर्ज भी बनाना है, ठीक है, चौड़ी है ही ये दीवार, ठीक है, तो यहां पर एक बुर्ज बना दिया गया, ठीक है, यहां पर एक बुर्ज बना जहां पर व्यक्ति खड़ा होकर के इस दीवार के और इसके आसपास के इलाकों की निगरानी रख सके। फिर थोड़ा सा आगे बढ़े तो यहां पर एक बुर्ज बना दिया गया, ठीक है, इसी तरह से और आगे बढ़े तो यहां पर एक बुर्ज बना दिया गया। ऐसे बुर्ज बनाए जाते थे। इसी तरह से मतलब इस दीवार को पूरा किया गया था। 100-200 मीटर की दूरी पर निगरानी के लिए बुर्जों को बनाया गया था। इस, इससे निगरानी की जाती थी कि कहीं फिर से चरवाहे हमारे मतलब खेतों को तो नहीं चरने लगे, कोई और टेक्निक का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। I think कि आज का ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। साथ ही साथ Telegram पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना। Telegram की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। हाँ, ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको पूरा कोर्स ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने कोर्स की वीडियो की लिंक दे दी, उसमें जाकर के पहले आप देख लो कि कोर्स में क्या क्या मिलने वाला है, उसके बाद में आप इस कोर्स को अच्छे ढंग से ज्वाइन कर सकते हैं। एंड हाँ, अगर आपने अभी तक हमको व्हाट्सएप पर फॉलो नहीं किया तो कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group की लिंक हमने प्रोवाइड कर दी है। एंड अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो दृढ़ संकल्प ऐप पर जाकर के इसके अलग से नोट्स भी हमने अवेलेबल करवा के रखे हैं जिसको आप परचेस कर सकते हैं। एंड अलग से नोट्स के अलावा हमने इसका फुल कोर्स भी दे रखा है, दोनों में से जो भी आप चाहें परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो अलग से नोट्स भी इसके दिए गए, नोट्स वाले सेक्शन में जाना एप्लीकेशन पर, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिएगा। अदरवाइज एक मिनट देखो, व्हाट्सएप पर हो सकता है एक बार आपको रिप्लाई ना मिले, ठीक है, तो आप Instagram पर मैसेज करना। Instagram की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी। अगर कोई नोट्स परचेस करने में प्रॉब्लम आती है तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। कोई आपको प्रिपरेशन से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप मुझे Instagram पर ही मैसेज करना। अगला चैप्टर हमारा है खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है, इसको हम आज ही शाम को ठीक चार बजे चार बजे डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।